क्या गीदडों के जुंड में एक शेरनी को लड़ते तुमने देखा है? क्या भाड़े के टट्टूओं के बीच में एक हक की सदा आवाज लगाती शह्जादी को तुमने देखा है? क्या जूट फरेव और धोके के शोर में एक प्यार की अमन की सदा लगाती मुस्लिम बच्ची को तुमने देखा है? आईए मैं आपको दिखाता हूँ हमने सीखा है अदाने सहर से ये असूल लोग खाबिदा ही सही हमने सदा देनी है अलवाज और माणी में तफावत नहीं लेकिन मुल्ला की अजाँ और है मुजाहिद की अजाँ और परवाज है दोनों की उसी एक फजा में करगस का जहां और है शाही का जहां और प्यारे नाजरीन कैसे आप सब उम्मिद करते हूं कि आप अच्छे होंगे इंशालला मैं आपका मेज़मान मुहमद नाजी मरीमी गासमी आज फिर एक एहम पेगाम के साथ में आपकी खिद्मत में हाजिर हुआ हूँ दोस्तो इसमें कोई शक नहीं है कि तुमने नारे तकवीर को जलसों और महफिरों की जीनत बनते हुए बहुत देखा होगा लेकिन दुश्मनों के कलेजों पर पाउं रखकर नारे तकवीर की सदा तुमने आज सुनी है उस गेरतमन्दे एमान और इसलाम रूहानी फातिमा की बेटी मुहम्मद की उस शेहदादि इसलाम की उस शेहदादी को रानी को महरानी को हजारों सलाम हो के जिसने अजीब इमानी घरातुहमयत का सुबूत पेश किया है किस तरह दुश्मन के जुन्ड और दुश्मन के जुत्टे में नारे तक्बीर को बुलंद किया है यखिरन इस बच्ची ने ये बात थाबित करती है कि जिन सिनों में इमान होता है ना उन सिनों में बुजदिली पस्त हिम्मती बेहिमती कभी जमान नहीं हो सकती है जिन सिनों में एमान होता है उन सिनों में बुजदिली जैसी रजीर और बुरी बातों के लिए कोई ठिकाना नहीं होता है इंडिया के सुबा करनाटक की इस बच्ची ने अपने इमान अपने यकीन अपने फुलादी जजबे और अपनी इमानी इस्तिकामत का सुबूत देकर अम्मी आईशा, खदीजा और दीगर सहाबियात रजिलल्लाव अनहुना की यादे ताजा कर दी है कुफर, जल्म, शिर्क और शैतानी ताकतों के सामने कल वो बच्ची अकेरी डटी रही, कल बेखतर कूद पड़ा आतिशे नम्रूद में इश्क का अजीब मंजर था, कल आस्मान ने ना एक अजीब वाक्र देखा था, कल जमीन को फखर हुआ होगा, कि उसने अपनी एक इसलामी शहजादी को सवार किया था, जिसके सीने में एक इमानी जजबा था, एक इमानी होसला था, कल ना जब वो बच्ची उन गिड़रों के शैतानों की बीस में लड़ रही थी ना, यकिनन उस बच्ची को देखकर सहाब़े कराम के इसलाम के वाक्यात, उनका इमान पर जमना और मुस्तकिल जमे रहना, उन वाकियात को समझना हमारे लिए आज बहुत आसान हो चुका है, आप उसको डरा रहे थे, मगर वो डरी नहीं, आप उसको पर्दा करने और पढ़ने से रोक रहे थे, दुन्या ने देखा, वो पर्दा करके आई भी और पढ़कर चल कर रहे थे, अरे जाओ जाकर देखो, वो हजारों के लिए मिसाल बन चुकी है, जिन्दा रहना है, तो हालाश से डरना कैसा, जब जंग लाजिम हो, तो लशकर नहीं देखे जाते, सलाम है उस बच्ची को, कि जिसने अपनी गरत और हमियत का एक बेमिसाल सुबूत पेश कि हैं, कि मैं अपनी तमाम इसलामी माव और बहनों से ये बात कहना चाहूंगा, कि आप पर्दे को लाजिम पकड़ लें, हिजाब करना पर्दा करना आपकी शनाफ्त को छुपाता नहीं है, बलके जाहिर करता है, हिजाब करना आपके खांदानी होने का सुबूत है, आपका पर्दे में रहना, ये आपके बाखलाख और बापर्दा और बाहया होने का सुबूत है, इसलिए आप पर्दे को लाजिम करें, पर्दा करना गरतमंदी का काम है, पर्दा करना ये इसलाम से मुहबत का सुबूत देता है, और अखिर में आजीज़ों आपसे गुदारिश ह कि अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए गा और बेल आइगन को दबाना बिलकुल मत भूलिएगा ताके मेरा हर पेगाम आप तक पहुंच सके